नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको हाई एस्ट्रोजन लेवल्स के बारे में बताने जा रहा हूं कि हाई एस्ट्रोजन लेवल क्या होता है, इससे क्या होता है। तो हाई एस्ट्रोजन मतलब एक्सेस एस्ट्रोजन या हाइपर एस्ट्रोजेनिज्म स्टेट, ओके। तो ऐसा होता है। अगर आपका भी बॉडी में एस्ट्रोजन लेवल हाई है और अगर आपको भी हाई एस्ट्रोजन के सिम्टम्स हैं तो WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में रहेगा, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे जाके मैसेज करें, ठीक है। तो जब एस्ट्रोजन हाई होता है तो बॉडी में क्या होता है, luteinising hormone, follicle stimulating hormone और टेस्टोस्टेरॉन्स, एंड्रोजन हार्मोन्स, ये सब डिक्रीज होता है, पर एस्ट्रोजन लेवल इंक्रीज होता है, ठीक है। पर ऐसा क्यों होता है? कारण कई बार क्या है, ओवेरियन ट्यूमर हो जाता है, ओवरीज जो होती है फीमेल्स में उसका ट्यूमर हो जाता है, उसमें गांठ हो जाती है, तो एक्सेस एस्ट्रोजन बनता है। इस वजह से क्या होता है, आपका हाइपोथैलेमस से ये जो हार्मोन्स है L H, F S H, ये सब कम होने लगते हैं बनना, ठीक है। एक कारण ये हो गया। एक से कारण और होता है फैमिलियल हाइपर एस्ट्रोजेनिज्म नाम की जेनेटिक डिसऑर्डर, उसमें भी एस्ट्रोजन ज्यादा बनता है। उसके अलावा एक्सोजीनस एस्ट्रोजन, जैसे कई फीमेल है, specially in India self medication बहुत होता है, वो लोग खुद से कोई भी दवाई खा लेते हैं जो एस्ट्रोजन बूस्ट कर देता है, तो उसके बहुत सीवियर साइड इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। Without doctor prescription self medication like hormonal pills, okay, H R T, hormone replacement therapy, या फिर एस्ट्रोजन बढ़ने का एक कारण होता है लीवर सिरोसिस, लीवर का फंक्शन इंपेयर्ड होना, इस केस में भी टेस्टोस्टेरोन लो हो जाता है, एस्ट्रोजन बढ़ जाता है, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं कि इसमें साइन सिम्टम्स क्या आएंगे, कैसे पता चलेगा हमें बिना जांचों के क्लिनिकली कि एस्ट्रोजन बढ़ा हुआ है या नहीं है, ठीक है। तो एस्ट्रोजन बढ़ने का कारण होता है जैसे इनफर्टिलिटी आता है, नपुंसकता आने लगती है, कुछ केसेस में प्रिकॉशियस प्यूबर्टी होता है, कुछ लोगों को ब्रेस्ट कैंसर होता है, कुछ केस में एंडोमेट्रियोसिस हो जाता है फीमेल को, कुछ केस में, अ, यूट्राइन फाइब्रॉइड्स गांठ होने लगती है यूट्रस की, ठीक है। तो ये सारी चीजें एक्सेस एस्ट्रोजन से आती है। या फिर वेट बढ़ जाना, चिड़चिड़ापन रहना, थकान रहना, कमजोरी रहना, ठीक है, ये सारे सिम्टम्स आते हैं। उसके अलावा, अ, मेंसेस का चला जाना, अमेनोरिया या फिर इरेगुलर यूट्राइन ब्लीडिंग, ठीक है, ये सारे सिम्टम्स डेवलप होंगे हाई एस्ट्रोजन लेवल के होने से, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको एस्ट्रोजन लेवल हाई होने से होता है, ठीक है। उसके अलावा अब हम बात करते हैं कि एस्ट्रोजन हाई है तो अब क्या ट्रीट करें। मेल में बात करेंगे तो मेल में गायनेकोमेस्टिया हो जाता है, abnormal enlargement of breast glands, okay, male में गायनेकोमेस्टिया हो जाता है, इनफर्टिलिटी मैंने बताया, तो ये सारे सिम्टम्स आते हैं। उसके बाद अब इन्वेस्टिगेशन की बात करें तो इन्वेस्टिगेशन में हम क्लिनिकल सिम्टम से पता कर सकते हैं पेशेंट का। दूसरा, क्लिनिकल सिम्टम के अलावा पेशेंट का क्लिनिकल हिस्ट्री, उसके अलावा इन्वेस्टिगेशन देखो कि कहीं ओवरी में अगर फीमेल है तो कोई ट्यूमर तो नहीं है। उसके अलावा जेनेटिक टेस्टिंग कर सकते हैं, लीवर फंक्शन देखना होगा, लीवर का स्कैन जरूरी रहेगा, कहीं सिरोसिस वगैरह तो नहीं है लीवर, कोई एक्सेस एस्ट्रोजन इंटेक आउटसाइड का हिस्ट्री तो नहीं है, कोई हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी पे तो नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीजें बहुत जरूरी है पेशेंट को जानने के लिए कि ये एक्सेस एस्ट्रोजन है। उसके अलावा सीरम एस्ट्रोजन लेवल्स, ठीक है, estriol, estradiol levels, bad estrogen level, ये जानना जरूरी है। उसके अलावा आप ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट है लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन और मेनली है ट्रीट द कॉज, कारण को ट्रीट करो। ओवेरियन ट्यूमर है निकाल दो, सर्जरी, ठीक है। उसके अलावा मेडिकेशंस का भी रोल होता है, जैसे जीएनआरएच एनालॉग्स हम इसमें दे सकते हैं पेशेंट को, ठीक है। And agonist, GnRH not analogue, antagonist, agonist we can provide like goserelin, ठीक है, डोसरेलिन, these drugs, ये दवाइयां हैं कुछ प्रोजेस्ट्रॉन पिल्स, पर खुद से नहीं लेना है। मैंने क्या कहा, सेल्फ मेडिकेशन ऑलवेज हार्म्स। आप सेल्फ मेडिकेशन लेके खुद की बॉडी को हार्म कर लेते हैं क्योंकि आपको ये नहीं पता कितना डोज कैसे लेना है। तो बेटर टू टेक किसी अच्छा ओपिनियन लीजिए, डोजेस का टाइट्रेशन हो, और ऑलवेज एस्ट्रोजन कम करने की दवाई से पहले जरूरी है कारण को जानना, क्योंकि कारण को ट्रीट किया जाता है, हाई एस्ट्रोजन लेवल को नहीं, ठीक है। तो cause must be always treated. उसके अलावा कुछ फूड सप्लीमेंट्स हैं, डाइट वगैरह आपको लेना पड़ेगा, एक्सरसाइज आपको करना पड़ेगा, तो वो सारा चीजें जरूरी है। लास्ट में थैंक यू, धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Good day, good bye, thank you.